दोस्तों, अगर आपके पास भी जैबरा ब्रांड के earbuds हैं और आप प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं लेफ्ट और राइट ईयरबड वाली, मतलब कभी लेफ्ट से साउंड आता है, कभी राइट से साउंड आता है, या कभी दोनों से ही साउंड नहीं आता है, तो दोस्तों आपको वीडियो पूरा हेल्प करने वाला है। आज मैं आपको बताएंगे कि कैसे जैबरा ब्रांड के earbuds को रीसेट किया जाता है। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ऐसे लेटेस्ट वीडियोस मिलते रहें। तो सबसे पहला स्टेप ये होता है कि आपको इन earbuds को अपने फ़ोन के साथ अनपेयर करना होता है। तो उसके लिए मैं अपने फ़ोन के ब्लूटूथ सेटिंग में जाके यहाँ से अनपेयर कर देता हूँ। अब ये अनपेयर हो चुके हैं, फ़ोन के ब्लूटूथ को ऑफ कर देता हूँ। उसके बाद आपको करना क्या होता है, इन दोनों earbuds को इनके केस में डाल दें। केस में डालने के बाद आप देखेंगे यहाँ पे रेड कलर की लाइट ब्लिंक करी, इसका मतलब ये earbuds अब ऑफ हो गए हैं। उसके बाद आपको करना क्या होता है, इन दोनों earbuds को 10 सेकंड के लिए लॉन्ग प्रेस करके रखना होता है। और यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ पे एक पर्पल कलर की लाइट जलेगी जो इंडिकेट करेगी कि आपके जो earbuds हैं वो रीसेट हो गए और वो ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाती है। तो मैं करूँगा क्या, यहाँ पे earbuds को लॉन्ग प्रेस करके रखूँगा और आप ध्यान से देखिएगा कि यहाँ पे पर्पल कलर की लाइट आती है या नहीं। हो सकता है आपको एक या दो या तीन अटैम्प्ट लगे, क्योंकि इसका जो काउंटडाउन है काउंट करने का वो प्रॉपर कभी चलता है नहीं चलता है, तो इसके लिए हो सकता है आपको दो से तीन बार ट्राई करना पड़े। तो यहाँ मैं भी एक बार ट्राई करके देखता हूँ यहाँ पे। तो आपने देखा एक पर्पल कलर की लाइट जली और ऑटोमेटिकली यहाँ पे आप देख रहे हैं, यहाँ पे जो जलते हुए आप देख पा रहे हैं, यहाँ पे वो जल रही है और ये ऑटोमेटिकली ऑफ हो गई। तो ये इंडिकेट कर रही है कि दोनों के दोनों earbuds अब रीसेट हो गए हैं। अगर आपके केस में ये एक में लाइट जल रही है पर्पल और दूसरे में नहीं जल रही है, तो इसका मतलब ये है आपने दोनों को एक साथ प्रॉपर प्रेस करके नहीं रखा था, इसलिए वो पर्पल लाइट प्रॉपर नहीं जली। दोनों में जल गई तभी वो आपके earbuds reset होंगे। अगर एक में जल रही है लेफ्ट वाले में या राइट वाले में, तो आपके earbuds reset नहीं हुए हैं। उस केस में आपको मैं फिर से सजेस्ट करूंगा कि आप दोनों earbuds को लॉन्ग प्रेस कर करके 10 सेकंड के लिए एक साथ ऐसा करेंगे तभी आपके earbuds reset होंगे। अब earbuds reset हो चुके हैं, मैं लिड को बंद कर देता हूँ और उसके बाद क्या करता हूँ, लिड को ओपन करता हूँ और फ़ोन के ब्लूटूथ को ऑन करता हूँ। और ऑन करके अगर आपको यहाँ पे मैं सर्च करके दिखाऊं तो अगेन आप देखेंगे यहाँ पे डिवाइस शो नहीं कर रहा है, क्योंकि यहाँ पे ये वाला फीचर नहीं है इंस्टेंट पेयर वाला। तो मुझे केस से earbuds को बाहर निकालना पड़ेगा और आप देखेंगे यहाँ पे ग्रीन कलर की लाइट जली जो इंडिकेट करती है कि जो earbuds है अब ऑन हो चुके हैं। उसके बाद में ये जो हेडफोन वाला सिंबल होता है मुझे वो सिलेक्ट करना होता है, जो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं ब्लू कलर का, उसको सिलेक्ट करूँगा तो ये एक्चुअल में फ़ोन के साथ पेयर हो जाएंगे। और यहाँ पे आप देख रहे हैं तो बैटरी परसेंटेज भी शो कर रहा है और ये हो गया है। दोस्तों अगर आप इन स्टेप्स को फॉलो करेंगे तो आपको भी लेफ्ट या राइट वाली ईयर वाली प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।